पीपल और पथवारी की कहानी। किसी गांव में एक गुजरी रहती थी। उसने एक दिन अपनी बहू से कहा कि जा तू ये दूध दही बेच के आ। वह दूध दही बेचने चली गई। रास्ते में उसने देखा कि कार्तिक माह में औरतें पीपल सींचने आई हैं। वह उन्हें देखकर बैठ गई और उसने औरतों से पूछा कि तुम क्या कर रही हो? औरतों ने जवाब दिया, हम पीपल महादेव की पथवारी सींच रहे हैं। उसने फिर पूछा कि ऐसा करने से क्या लाभ होता है? उन्होंने जवाब दिया कि ऐसा करने से अन्न धन की प्राप्ति होती है। अगर किसी का पति वर्षों से बिछड़ा हुआ है तब वह मिल जाता है। सारी बातें सुनकर वह गुजरी बोली, तुम तो पानी से सींच रही हो, मैं तो दूध दही से सींचूंगी। गुजरी हर रोज आती और सारे दूध दही से पीपल की पथवारी को सींच जाती। उसकी सास उससे हर रोज पैसे के बारे में पूछती तो वह कह देती कि कार्तिक का महीना खत्म होने दो, तब मैं सारे पैसे लाकर दे दूंगी। कार्तिक का महीना पूरा होने वाला था, पूर्णिमा आ गई तो वह गुजरी पीपल की पथवारी के पास धारणा देकर बैठ गई। पीपल ने उससे पूछा कि तू यहाँ क्यों पड़ी है? उन्होंने कहा कि मेरी सास दूध दही के पैसे मांगेगी। पीपल ने कहा कि मेरे पास पैसे नहीं है, ये भाटे, डंडे, पत्ते और पान पड़े हैं, यह सब ले जाकर गुल्लक में रख देना। घर जाने पर सास ने पूछा कि पैसे लाई? तब उसने कहा कि मैंने गुल्लक में रख दिए हैं। सास ने गुल्लक खोलकर देखा तो उसकी आंखें फटी रह गई। गुल्लक में से हीरे मोती जगमगा रहे थे, पत्ते धन में बदल गए थे, जिन्हें देखकर सास बोली, इतना धन कहाँ से लाई? बहू ने कहा, सारी बात सास को बहू ने बता दिया। उसने तो दूध दही से पीपल की पथवारी सींच दी थी और पैसे मांगने पर पीपल के पत्ते, डंडे, भाटे दे दिए थे और वह गुल्लक में रखने से हीरे मोती बन गए। बहू की बात सुनकर सास बोली कि मैं भी पीपल की पथवारी सींचने जाऊंगी। सास दूध दही को बेच कर आती और दूध दही की हांडी धोकर पीपल की पथवारी में रख आती थी। घर आकर वह बहू से कहती कि तू मुझसे पैसे मांग। बहू कहती कि कभी बहू भी सास से पैसे मांगती है क्या? सास के बार बार कहने पर आखिरकार बहू ने सास को पैसे लाने के लिए कहा तो वह पीपल के पास धरना देकर बैठ गई। पीपल ने भाटे, पत्ते, डंडे और पान उसे भी दे दिए और वह उसने गुल्लक में जाकर उसको रख दिया। बहू ने गुल्लक फोड़ा तो देखा कि उसमें कीड़े मकोड़े चल रहे थे। गुजरी ने अपनी सास से कहा कि यह क्या?
सास कीड़े देखकर बोली कि पीपल पथवारी ने तुझे धन दिया, लेकिन मुझे कीड़े मकोड़े दिए। इस पर सभी औरतें बोली कि तुम्हारी बहू ने सभी कुछ सच्चे मन से किया था, लेकिन तूने धन के लालच में यह सब किया। इसलिए हाथ जोड़कर कहना चाहिए कि हे पथवारी माता, जैसा अपने बहू को दिया वैसा ही हमें दे, अपने भक्तों को दे, और जैसा अपने सास को दिया वैसा किसी को मत देना।